Railway group D के पदों के लिए आवेदन करने वाले सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, एक सेकंड भी स्किप ना करिएगा क्योंकि इसका आपको बहुत बड़ा लाभ होने वाला है। जैसा कि आप सभी को पता है, Railway Group D की फिजिकल टेस्ट स्टार्ट हो चुकी है और भुवनेश्वर बोर्ड की फिजिकल टेस्ट खत्म भी हो चुके हैं। कुछ उम्मीदवारों के यहाँ पर फीडबैक आए कि स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कैसे प्रोसेस अपनाई गई है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको RRB, एलपी, साइकोटेस्ट, उसके साथ ही साथ RRB, NTPC और आरआरसी ग्रुप डी के लिए बुक की लिंक मिल जाएगी, जहां से आप बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है भुवनेश्वर बोर्ड का फिजिकल टेस्ट खत्म हो चुका है और कुछ उम्मीदवारों के यहाँ पर फीडबैक आए कि एंट्री से लेकर सिलेक्शन तक किस तरह से प्रोसेस अपनाई गई है। जैसा कि आप देख सकते हो, सबसे पहले तो आपकी एंट्री ली जाएगी ग्राउंड में और जिसके लिए आपके पास एडमिट कार्ड और एक फोटो की जरूरत होगी। जी हाँ दोस्तों, और ये फोटो वो होगी जब आपने अप्लाई करते वक्त जो फोटो लगाई थी वही फोटो आपको लेकर जाना है। और दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं एंट्री करने के बाद आपके पैर में एक चिप को बांध दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपके पैर में, दोनों पैरों में एक चिप बांध दिया जाएगा जो कि एक इलेक्ट्रिकल चिप होगी जिसमें सेंसर लगा होगा। और दोस्तों चिप बांधने के बाद आपका फिंगरप्रिंट, फोटो और चिप नंबर लेकर वेरीफाई किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वेरीफाई करने के बाद आपके पैर में बंधी चिप को कंप्यूटर में स्कैन करके चढ़ाया जाएगा और उसके बाद आपके एडमिट कार्ड पर मोहर लगा दिया जाएगा और साथ में आधे एडमिट कार्ड को रेलवे भर्ती बोर्ड रखेगा और आधा एडमिट कार्ड आपके पास होगा। जी हाँ दोस्तों, और उसके बाद अब आपको मैदान में भेज दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी फ्यूचर में फिजिकल टेस्ट है, आने वाले दिनों में अगर आपकी फिजिकल टेस्ट है तो आपको इसका बहुत बड़ा लाभ होने वाला है। इसको आपको ध्यान से सुनना है और समझना है। अब आपको मैदान में भेज दिया जाएगा, वहां पर आपको 35 किलो वजन टेबल पर रखा हुआ था और जिसको उठाने के लिए आपको कितनी भी बार आप पटक सकते हैं, यानी कितनी भी बार आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन जब आपका टाइम शुरू हो जाएगा, चालू होगा, तब आपको वजन को कंधे पर रखकर दौड़ने को कहा जाएगा। और दोस्तों वहां पर आपको एक रबड़ बिछा हुआ होगा, उसके साइड में एक मशीन लगी है और जैसे ही आप रबड़ पर पैर रखेंगे तो मशीन आपके चिप नंबर को स्कैन कर लेगी और आपका टाइम उसी टाइम से शुरू हो जाएगा। और 100 मीटर की दौड़ पूरी होने के बाद आपको 10 से 15 मिनट का रेस्ट दिया जाएगा। या दोस्तों समय दिया जाएगा और अगला टास्क जो कि 1000 मीटर की दौड़ होगी वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी और उसी और दूसरे बार भी आपके पैर में वही चिप बंधी रहेगी और आपको लाइन में खड़ा कर दिया जाएगा और उसी तरह रबड़ पर पैर रखते ही आपका टाइम प्रारंभ हो जाएगा, जिसमें 333 मीटर के गोले के तीन चक्कर आपको लगाने होंगे। प्रत्येक चक्कर में रबड़ पर पैर रखना अनिवार्य है। जी हाँ दोस्तों, और इस पूरी दौड़ की वीडियोग्राफी वहां पर चल रही होगी और आपकी दौड़ पूरी होने के बाद आपका चेस्ट नंबर और दोनों चिप जमा करके मैदान से बाहर आ जाना है आप सभी को। और सभी लड़कों को अलग अलग टाइम काउंट होगा जो कि उनके चिप के आधार से होगा। और मैदान से बाहर आने के दो घंटे बाद एक लिस्ट वहां पर चिपका दी जाएगी जी दोस्तों, और साथ ही भर्ती बोर्ड की Official मेन वेबसाइट पर लिस्ट भी जारी कर दी जाएगी कि किस कैंडिडेट ने कितने मिनट में पूरी दौड़ पार कर ली और कौन कैंडिडेट सफल हुआ है। तो साथ में आपका सेम डे में रिजल्ट भी आ जाएगा। तो बहुत बड़ी अपडेट है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जितने भी कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे उन्हें बुलाया जाएगा टोटल वैकेंसी के दो गुना। तो।